ऑब्जर्व करिएगा, ये यहाँ पर रखा हुआ है, एंगल कम हो गया। ये जो एंगल है ये पहले के रिस्पेक्ट में होंगे कि थीटा वन की वैल्यू थी, ये एंगल रोटेट करना पड़ेगा। Hello dear students, I hope all of you are well and your preparation is going very good. अभी कुछ दिन पहले मैंने एक video बनाया था, M V square by R कोई फोर्स नहीं होता, जिसे स्टूडेंट्स ने काफी पसंद किया और मुझे अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर कई सारे स्टूडेंट्स के मैसेज रिसीव हुए कि सर आपके इस video से हमारे बहुत सारे कॉन्सेप्ट एकदम अच्छे से क्लियर हो गए, तो प्लीज सर आप ऐसे और भी टॉपिक्स पर रेगुलर बेसिस पर video बनाते रहिए। तो मैंने स्टूडेंट्स को प्रॉमिस किया कि डेफिनेटली मुझे जब भी अपने ऑफलाइन क्लासेस के शेड्यूल से टाइम मिलेगा ना, तो मैं ऐसे टॉपिक्स पर रेगुलर बेसिस पर आपके लिए video लाता रहूंगा। तो उसी सीरीज में आज मैं आपके सामने एक नया video लेकर के आया हूं, and that is about the spring block system. Spring block system ऐसा हो नहीं सकता कि अगर आपने मैकेनिक्स पढ़ा हो और इस प्रोफाइल के क्वेश्चन से आपने डील ना किया हो। आज मैं यहां पर इस video में work power energy चैप्टर में एक स्पेसिफिक प्रोफाइल के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के कुछ आपको यूनिक अप्रोचेस बताऊंगा। हो सकता है कि आपने इससे पहले डिफरेंट मेथड से सॉल्व किया हो, लेकिन मैंने जनरली देखा है कि उस पर्टिकुलर प्रोफाइल के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में स्टूडेंट्स को काफी तरह के चैलेंजेस फेस होते हैं और पहली बार में तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स, मतलब अबाउट 90% स्टूडेंट जो है ना, वो आंसर गलत देते हैं। लेकिन आज मैं आपको बहुत ही शानदार मेथड बताने वाला हूं और मैं गारंटी दे रहा हूं आपको इस बात की कि इसके बाद उस पर्टिकुलर प्रोफाइल के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में आपको किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जैसे कि सबसे पहले मैंने यहां पर एक क्वेश्चन लिया है आपके सामने। देयर इज अ ब्लॉक जो कि एक स्प्रिंग से कनेक्टेड है और स्प्रिंग अभी इस समय अपनी नेचुरल लेंथ में है और ब्लॉक रेस्ट पर है। ये ब्लॉक जिस सरफेस पर रखा हुआ है ना, वो सरफेस एकदम परफेक्टली स्मूथ है और इस मोमेंट पर इस ब्लॉक के ऊपर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक फोर्स लगाया गया, दैट इज एफ नॉट। और ये जो फोर्स है ना, ये फोर्स कांस्टेंट है, not even in magnitude as well as in direction. अब आपसे यहां पर सबसे फर्स्ट पार्ट जो पूछा गया है, find the maximum elongation in the spring. मतलब आपसे ये पूछा जा रहा है कि ये बताइए कि इस स्प्रिंग में मैक्सिमम इलोंगेशन क्या है। मुझे उम्मीद है कि ये question most of the student solve कर सकते हैं।
कंडीशन समझना जरूरी है कि स्प्रिंग में इलोंगेशन मैक्सिमम कब होगा। मैं कहूंगा उस मोमेंट पर होगा जिस मोमेंट पर इस ब्लॉक की जो स्पीड है वो क्या होगी, जीरो होगी। क्योंकि अगर अभी ब्लॉक की स्पीड जीरो नहीं है तो डेफिनेटली ब्लॉक आगे और जाएगा और जब तक मूव करेगा जब तक कि इसकी स्पीड जीरो नहीं हो जाती। मतलब ये बात तो तय हो चुकी है, at the point of maximum elongation the speed of that block will be the zero. अब देखिए यहां से यहां तक ही मूव किया और सपोज मान लेते हैं ये जो इलोंगेशन है वो क्या है, एक्स। बेसिकली हमें यहां पे एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब बताइए what will be the approach. कभी भी ऐसा कोई भी क्वेश्चन आता है जिसमें फोर्सेस इन्वॉल्व हैं और वहां पर हम डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट की चर्चा कर रहे हैं ना, always click the first thought, use the work energy theorem. मतलब अगर आपके पास ऐसा कोई भी प्रॉब्लम जिसमें टाइम इन्वॉल्व ही नहीं है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ speed, distance, displacement, work done by unknown forces, ये सारी चीजें इन्वॉल्व है ना, तो हमेशा सोच लीजिए कि पहला थॉट जो आपको क्लिक करना चाहिए ना वो होना चाहिए क्या, वर्क एनर्जी थ्योरम। देखिए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या है वो इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट फिजिक्स में पता है क्या है, इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन पढ़ने के बाद हमें कैसे स्ट्राइक करेगा कि हमें कब कौन सी थ्योरम या कौन सा पर्टिकुलर फॉर्मूला यूज करना चाहिए। तो वो मैं आपको बता रहा हूं कि कभी भी ऐसा हो कि आपके पास कोई भी क्वेश्चन जिसमें टाइम लिंक ना हो रहा हो, use the work energy theorem. तो देखिए यहां पे ब्लॉक रेस्ट पे था, तो what is the initial speed, zero, और यहां भी फाइनली रेस्ट पे आ गया, तो यहां पे भी स्पीड क्या होगी, जीरो। मैं यहां से लेकर के यहां तक वर्क एनर्जी थ्योरम लगाने जा रहा हूं। वर्क एनर्जी थ्योरम का स्टेटमेंट आप सभी को पता है, work done by all the forces is equal to the change in kinetic energy. अगर मैं यहां पे वर्क की बात करूं तो मैं जनरल एक्सप्रेशन इस तरीके से लिखूंगा, तो work done by normal force plus work done by gravity plus work done by spring force plus work done by F naught, देखिए is equal to what about the change in kinetic energy. आप समझ पा रहे होंगे कि नॉर्मल और ग्रेविटेशनल फोर्स का तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कोई भी वर्क नहीं होगा, क्योंकि नॉर्मल और एमजी जो है वो डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर है। आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं डिस्प्लेसमेंट एक्स एक्सिस के अलोंग हो रहा है, लेकिन जो फोर्सेस हैं वो वाई एक्सिस के अलोंग लग रहे हैं, तो यहां पर इन इंडिविजुअल फोर्सेस का वर्क तो क्या हो गया, जीरो। अब आते हैं Spring Force के वर्क का। Spring Force का वर्क आप क्या लिखेंगे, हाफ के एक्स इनिशियल। इनिशियली आपको पता है स्प्रिंग अपनी नेचुरल लेंथ में था, देयर वाज नो इलोंगेशन, तो मैं लिखूंगा एक्स इनिशियल की वैल्यू क्या, जीरो, और यहां पर ये वैल्यू लिखेंगे एक्स, ये हमारे लिए अभी अननोन है, plus this is what work done by the constant force. Constant force का वर्क आप सभी लोग जानते हैं, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो बताइए इस वर्क को क्या लिखेंगे, F naught multiplied by X, और इस टर्म को हम क्या कर देते हैं, जीरो।
तो आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे कि बेसिकली हमें किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ से x की वैल्यू हमारे पास क्या आती है, two F naught divided by K, and this is what, this is the maximum elongation in the spring. तो हमेशा याद रखिएगा, कभी भी आपके पास इस प्रोफाइल का क्वेश्चन आता है जिसमें एक स्प्रिंग एक ब्लॉक से कनेक्टेड है और आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि आप ये बताइए कि मैक्सिमम इलोंगेशन या मैक्सिमम कंप्रेशन कहां पर आएगा, तो आप समझ जाइएगा ये वो मोमेंट होगा जिस मोमेंट पर उस गिवन ब्लॉक की स्पीड क्या होगी, जीरो होगी। तो ये आ गया हमारे पास maximum elongation. Next is what, the range of a spring force. Range of a spring force का मतलब है आपको बताना है कि Spring Force की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू क्या हो। तो आप ऑब्जर्व करिए, Spring Force की वैल्यू होती है के एक्स, जहां पर एक्स मिनिमम होगा वहां पे Spring Force मिनिमम होगा। यस और नो? मैं इसको थोड़ा सा मिनिमाइज कर लेता हूं। यस, सोच लीजिए आप तब तक। हाँ भाई, मैंने क्या बोला, बी पार्ट पर आया, मैंने कहा जब x की वैल्यू मिनिमम होगी तब Spring Force मिनिमम होगा। अरे भैया x की मिनिमम वैल्यू तो जीरो होगी, क्योंकि t बराबर जीरो पर ये ब्लॉक कहां पर है, नेचुरल लेंथ पर है। तो इसका मतलब है यहां पर कोई भी इलोंगेशन नहीं है। तो x minimum की वैल्यू जीरो, तो हम यहां पर कह सकते हैं कि जो Spring Force है उसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी, जीरो। यस और नो? और मैं अगर आपसे पूछूं कि x की मैक्सिमम वैल्यू क्या है, तो ये तो अभी हमने कैलकुलेट ही किया था, that is what two F naught by K. तो इसका मतलब है कि हम यहां पे Spring Force की मैक्सिमम वैल्यू लिख सकते हैं, and that is what K into X max. और ये देखिए वैल्यू क्या आ गई, टू एफ नॉट। इंटरेस्टिंग बात, आपने इस ब्लॉक पर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्स कितना अप्लाई किया, एफ नॉट, लेकिन स्प्रिंग में मैक्सिमम फोर्स कितना जनरेट हो रहा है, जो आपने कांस्टेंट फोर्स अप्लाई किया है ना, उसका just two times, that is two F naught. मतलब हम यहां पर यह कह सकते हैं कि जो हमारा Spring Force है ना, वो इस गिवन सिचुएशन में जीरो से टू एफ नॉट के बीच में वेरी करेगा। ये है इंपॉर्टेंट हमारे, क्योंकि इस प्रोफाइल पर अब आपको कई सारे क्वेश्चन मिलने वाले हैं। और आप ऑब्जर्व करिए कि जब Spring Force मैक्सिमम है तो उस मोमेंट पर इस ब्लॉक का इक्विलिब्रियम नहीं है। मैंने क्या बोला, एक बात बताओ, Spring Force यहां पे मैक्सिमम था और जब Spring Force की वैल्यू मैक्सिमम है तो बेटा आपने आगे फोर्स लगाया था एफ नॉट और Spring Force इस मोमेंट पे पीछे कितना है, टू एफ नॉट. क्या ये ब्लॉक का इक्विलिब्रियम है? क्या इस मोमेंट पे ब्लॉक पे फोर्स जीरो है? नहीं है।
तो बी केयरफुल, यहां पे लोग गलती कर देते हैं। लोग कहते हैं कि स्पीड जीरो है तो लोगों के दिमाग में एकदम से थॉट आता है कि इसका मतलब है एक्सेलरेशन भी जीरो होगा। अरे भाई क्या कर रहे हैं आप, स्पीड जीरो होने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि ब्लॉक का एक्सेलरेशन जीरो होगा। आप ऑब्जर्व करिए, यहां पर स्पीड जरूर जीरो है लेकिन एक्सेलरेशन नॉन जीरो है। तो बी केयरफुल, हमेशा याद रखिएगा, जब भी आपको Spring Force को मैक्सिमम करना हो ना, तो उस मोमेंट पर स्पीड को जीरो करिए, वहां पर आप इक्विलिब्रियम की कंडीशन मत लगाइए। और ये स्टेटमेंट याद रखिए, ये आपकी मदद करने वाला है कि अगर आपने किसी ब्लॉक पर जो स्प्रिंग से कनेक्टेड है एफ नॉट फोर्स लगाया तो उस स्प्रिंग में मैक्सिमम फोर्स जो जनरेट हो सकता है वो टू एफ नॉट हो सकता है। अब पता है इस प्रोफाइल पर कई सारे न्यूमेरिकल मिलते हैं। अगर आपने अपना स्टडी मटेरियल सॉल्व किया ना तो आपने डेफिनेटली इस प्रोफाइल पर क्वेश्चन देखे होंगे। देखिए next question, just read the question और सोचिए, मेमोराइज करिए, थोड़ा सा मेमोरी पर जोर डालिए। क्या ऐसा क्वेश्चन आपने पहले कभी देखा है? क्या है question? There is a block, इस ब्लॉक का नाम रख देते हैं A, this is a block B. एक टेन केजी का ब्लॉक जो कि इस तरीके से हॉरिजॉन्टल सरफेस पर रखा हुआ है and it is connected with a spring. Spring अभी अपनी नेचुरल लेंथ में है, ठीक। There is another block M. सवाल आपसे क्या पूछा जा रहा है, पढ़िए क्वेश्चन रीड करिए। Find the minimum value of m to lift the block of mass 10 kg from the ground surface. मतलब हम यहां पर कम से कम कितना मास हैंग करें सो that ये 10 kg का ब्लॉक जस्ट ग्राउंड सरफेस से क्या कर जाए, लिफ्ट कर जाए। मुझे लगता है कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स इसका आंसर बिल्कुल सही देने वाले हैं। जल्दी बताइए आपका आंसर क्या आ रहा है। आपका जो भी आंसर आ रहा है ना, फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। सोचिए, आप आपका आंसर 10 केजी नहीं आ रहा होगा, आपको तुरंत समझ में आ गया होगा कि एक बात बताओ, यहां पर इस ब्लॉक को उठाने के लिए कम से कम मिनिमम फोर्स ऊपर की दिशा में कितना लगाना पड़ेगा। आपको समझ आ रहा होगा कि ये फोर्स होगा mg के बराबर, दैट इज 100 न्यूटन। और अभी तो बताया था तुम्हें, अगर आप एक ब्लॉक पर एफ नॉट फोर्स लगाओगे ना तो स्प्रिंग में टू एफ नॉट जनरेट होता है। जनाब तुम्हें यहां पे टू एफ नॉट मतलब तुम्हें यहां पे 100 न्यूटन का फोर्स जनरेट करना है, तो यहां पे तुम्हें कितना मिनिमम मास हैंग करना पड़ेगा? You have to hang only 5 KG. सोचिए, बिना कैलकुलेशन के आंसर आ गया, क्योंकि आपको समझ में आ रहा है अगर आप यहाँ पे 5 केजी का ब्लॉक हैंग करेंगे तो उसकी वजह से डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स लगेगा वो 50 लगेगा, और ये 50 फोर्स स्प्रिंग में कितना फोर्स जनरेट कर देगा, 100 न्यूटन। तो मैं यहां पर डायरेक्टली बता सकता हूं कि इसका आंसर जो है मिनिमम मास वो हमारा कितना है, 5 केजी।
समझ आया? हाँ, अगर यहाँ स्प्रिंग नहीं होती, अगर स्प्रिंग की जगह यहाँ स्ट्रिंग होती, मतलब एक रस्सी लगी होती, तो आप समझ पा रहे हैं इधर 10 केजी का ब्लॉक है, इसको उठाना चाह रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है इधर आपको 10 केजी का लगाना पड़ता। लेकिन सोचिए कि स्प्रिंग से हमने फायदा उठा लिया, सिर्फ 5 केजी का ब्लॉक हैंग करके भी हम यहाँ पे 10 केजी के ब्लॉक को यहाँ से क्या कर पा रहे हैं, लिफ्ट कर पा रहे हैं। क्या मेरी बात समझ आ रही है? इसे अगर हम अप्रोच करें, मतलब बिल्कुल फंडामेंटल तरीके से सॉल्व करें, तो हम इस आंसर तक कैसे पहुँचेंगे मैं वो भी आपको बता देता हूं। देखिए, हमने कहा कि यार यहां पर Spring Force हमें 100 न्यूटन जनरेट करना है, ये Spring Force की वैल्यू मैक्सिमम होनी चाहिए। कैसे होगा? ये ब्लॉक नीचे जाएगा, यस और नो? और अगर ये ब्लॉक नीचे गया तो हमने कहा यार ये ब्लॉक वाई डिस्टेंस नीचे गया। जब ये वाई डिस्टेंस नीचे पहुँचा उस मोमेंट पर यहां पर इस ब्लॉक की स्पीड को जीरो करना पड़ेगा, क्योंकि तुम चाह रहे हो कि Spring Force की मैक्सिमम वैल्यू 100 ही हो, और जब Spring Force मैक्सिमम होगा सो बी केयरफुल, ब्लॉक की वेलोसिटी जीरो होगी, ब्लॉक पे फोर्स जीरो नहीं होगा। तो एक बात बताना, अगर ये ब्लॉक वाई डिस्टेंस नीचे गया तो स्प्रिंग में एलोंगेशन कितना आया वाई का? कैन आई राइट डाउन कि के वाई की वैल्यू जो है वो 100 होनी चाहिए। अब देखिए मैं यहां पर इस पूरे गिवन सिस्टम के ऊपर लगा रहा हूं वर्क एनर्जी थ्योरम। अगर मैं वर्क एनर्जी थ्योरम लगाता हूं तो मैं यहां पे एक्सप्रेशन क्या लिखूँगा, the work done by gravity plus work done by the spring force and that should be equal to what, change in kinetic energy. Gravity work करेगी लेकिन ए पे नहीं करेगी, क्योंकि ए तो जब तक सरफेस पर रेस्ट की पोजीशन में है। क्यों भाई? सिर्फ ग्रेविटी का वर्क किस पे होगा, बी पे होगा। ग्रेविटी का वर्क बी पे बताइए कितना होगा, ग्रेविटी का वर्क बी पे होगा कितना, M G into Y. Clear? Spring force का वर्क बताइए क्या लिखेंगे, half K X initial zero, X final Y. What about the change in kinetic energy? इस मोमेंट पे स्पीड क्या है, जीरो। और जब Spring Force 100 न्यूटन है उस मोमेंट पे भी स्पीड क्या होनी चाहिए, जीरो। तो what is the change in kinetic energy, zero. अब आप देखिए इस इक्वेशन को सॉल्व करके भी आप उसी आंसर तक पहुँचने वाले हैं। यहां से आप y से y कैंसिल आउट कर देंगे तो देखिए ये वैल्यू बनेगी आपके सामने m g is equal to K Y divided by two. मुझे लगता है के वाई की वैल्यू हमें ऑलरेडी पता है 100, तो उस वैल्यू को हम सब्सटीट्यूट करें तो 100 by two that is what 50, G से कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर हमारे सामने जो मास की वैल्यू है ये कितनी आएगी बेटा, 5 K G. This is a standard approach to solve the question. आप सोचिए कि बिना इन स्टेप्स को फॉलो किए आपने तुरंत आंसर बता दिया। आपको ये बात समझ आई कि मैंने यहाँ पर इस मोमेंट पर इसकी स्पीड को जीरो क्यों किया, क्योंकि आपसे सवाल में क्या पूछा है? मिनिमम मास, मतलब जिस मोमेंट पर Spring Force 100 न्यूटन होना, कितना हो? 100 न्यूटन, उस मोमेंट पर इस ब्लॉक की स्पीड जीरो हो जानी चाहिए। क्योंकि जनाब अगर इस मोमेंट पे इस ब्लॉक की स्पीड जीरो नहीं हुई तो ये ब्लॉक और नीचे जाएगा, स्प्रिंग में इलोंगेशन और ज्यादा बढ़ेगा, तो ऑब्वियस सी बात है Spring Force 100 न्यूटन से ज्यादा हो जाएगा, तो फिर ये मास की मिनिमम वैल्यू नहीं रही ना। क्लियर है? मुझे समझ में, मुझे उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। क्या फटाफट अब जल्दी से और भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें, और आपको हर क्वेश्चन को करने के लिए video को 30 सेकंड के लिए पॉज करना है और 30 सेकंड में आंसर देना है। तैयार हैं? पक्का? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूं, फटाफट सुनिएगा। ब्लॉक 2 केजी इंक्लाइंड सरफेस पर रखा है, स्प्रिंग अपनी नेचुरल लेंथ में है। This is a rough inclined surface जहां पर हमें म्यू का value, the coefficient of friction कितना दिया हुआ है, 0.5। इंक्लाइंड प्लेन का एंगल कितना है, 37 डिग्री। अभी इस मोमेंट पर हमने यहां पर एक स्ट्रिंग पे मास को हैंग करने जा रहे हैं। क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, पढ़िए फटाफट। Find the minimum value of m to move a block of mass 2 kg up the rough inclined surface. कम से कम कितना मास यहां पर हैंग करें सो that हम इस 2 केजी के ब्लॉक को up the inclined surface move कर पाए। क्लियर? फटाफट video पॉज करिए, टाइम लिमिट लगाइए 30 सेकंड्स और मुझे बताइए कि आपका आंसर क्या आ रहा है। 30 सेकंड्स में ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाना चाहिए। I hope so आपने किया होगा। बताइए क्या आंसर आ रहा है, कितना टाइम लग रहा है यार, क्या करना चाहिए। एक बात बताओ, अगर इस ब्लॉक को मैं ऊपर की तरफ मूव करना चाह रहा हूं, यहां पे आप समझ पा रहे होंगे अलोंग the inclined plane इस पे एक फोर्स लगेगा, that is what two G sine thirty seven, two G sine thirty seven, तो ये वैल्यू आपके पास आ गई 12 न्यूटन। और अगर ये ब्लॉक जस्ट ऊपर की तरफ जाने वाला है तो यहां पे फ्रिक्शन भी लगेगा क्योंकि सरफेस रफ है, और फ्रिक्शन की वैल्यू बताइए आप क्या लिखेंगे, mu M G cos 37। Clear है? ये वैल्यू 16 इंटू वन बाई टू, तो बेटा देखो ये वैल्यू 8 आ रही है, 8 न्यूटन। तो आप यहां पे देख पा रहे होंगे कि इस स्प्रिंग में कम से कम कितना फोर्स जनरेट करना पड़ेगा, मतलब मिनिमम फोर्स अपवर्ड डायरेक्शन में कितना लगाना पड़ेगा इस ब्लॉक को मूव करने के लिए। तो आप देखिए 12 प्लस 8 कितना, 20। आंसर आ गया जनाब। स्प्रिंग में 20 न्यूटन का फोर्स जनरेट करना है तो तुम्हें कितना अप्लाई करना पड़ेगा, 10 न्यूटन का। आज वो फोर्स तुम नहीं लगा रहे हो, आज वो फोर्स कौन लगा रहा है, इसका ग्रेविटेशनल फोर्स लगा रहा है। तो मैं कहूंगा कि अगर मैंने यहां पे 1 केजी का मास हैंग कर दिया कितना मास? वन केजी का मास हैंग कर दिया तो उसकी वजह से नीचे की तरफ कितना फोर्स लगेगा? दस न्यूटन। और अगर ये दस न्यूटन लगाएगा तो स्प्रिंग में मैक्सिमम फोर्स अपने आप बीस न्यूटन जनरेट हो जाएगा। आंसर आ गया भाई। अरे काय का सॉल्यूशन भाई, वन केजी। क्या आपका भी यही आंसर आ रहा है? क्या आपका भी यही आंसर आ रहा है जनाब? कितना टाइम लग रहा है बताइए जल्दी। और मुझे उम्मीद है कि अगर आपने इस चैप्टर पर क्वेश्चन सॉल्व किए हैं तो ऐसा क्वेश्चन डेफिनेटली आपने देखा होगा। I am hundred percent sure, ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई भी आप स्टडी मटेरियल सॉल्व कर लीजिए कि आपको ये क्वेश्चन देखने को मिले। तैयार? अगला सवाल, फिर से एक मौका और है आपके पास इस सवाल को सही करने का। चलिए बढ़िया सवाल। अगर आप फिजिक्स के लवर हैं, मतलब if you love the physics, और आप इरोडो के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं, आई ई इरोडो के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं, तो आपने ये क्वेश्चन देखा होगा। क्वेश्चन क्या है जल्दी से पढ़िए। There is a block M1 and M2, both of them are connected from the spring. ये सरफेस रफ है, लेकिन यहां पर M1 और ग्राउंड सरफेस के बीच में कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू है म्यू वन, और M2 और ग्राउंड सरफेस के बीच में कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू है म्यू टू। अभी इस समय स्प्रिंग अपनी नेचुरल लेंथ में, spring is in natural length, और हमने यहां पर ये जो ब्लॉक है ना M2, उस ब्लॉक पर एक फोर्स लगाया F। क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है? Find the minimum value of F to move a block of mass M1 on the rough surface. हम इस ब्लॉक को मूव करना चाहते हैं, तो आपसे पूछा जा रहा है कि इस वाले ब्लॉक पर कितना फोर्स लगाएं कम से कम सो that ये वाला ब्लॉक मूव कर जाए। Your time starts now. बताइए, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, सोचिए। I hope so video को पॉज करके आप लोग सॉल्व कर रहे होंगे क्वेश्चंस को। एक बात बताना कि अगर मैं इस ब्लॉक को मूव करना चाहता हूं तो आगे की दिशा में जो Spring Force लगे उसकी कम से कम what should be the minimum value कि ये M1 ब्लॉक आगे चल पाए। समझ में आ रहा होगा कि Spring Force की मिनिमम वैल्यू जो है वो यहां पे लिमिटिंग फ्रिक्शन के बराबर होनी चाहिए, और लिमिटिंग फ्रिक्शन कितना होगा, म्यू इंटू नॉर्मल, और नॉर्मल की वैल्यू जनाब कितनी होगी, m1 इंटू जी। मतलब मैं यहां पर यह कह सकता हूं कि मुझे Spring Force जो है ना वो म्यू वन एम वन जी का जनरेट करना है।
तभी तो चलेगा भाई, आगे वाला फोर्स कम से कम इतना होना चाहिए। लेकिन जनाब ये आंसर नहीं है। आपसे ये थोड़ा ना पूछा है कि Spring Force की वैल्यू बतानी है, क्वेश्चन पढ़ो, आपसे ये वैल्यू पूछी है M2 पे जो आपने एक्सटर्नल फोर्स लगाया ना उसके बारे में पूछा है। मतलब मैं ये कह सकता हूं कि Spring Force में मैक्सिमम वैल्यू ये होनी चाहिए, यस और नो? अरे हाँ या ना? Spring Force में मैक्सिमम वैल्यू ये होनी चाहिए। और एक बात बताना, जब Spring Force मैक्सिमम होगा उस मोमेंट पे कंडीशन क्या होगी? सोचिए, ये M1, M1 अभी रेस्ट पर है, M2 मूव करते हुए आगे बढ़ा और मान लीजिए इलोंगेशन x का आया और हमने फोर्स लगाया था F। उस मोमेंट पर जब ये Spring Force ये हो, उस मोमेंट पर मैं ये कहूंगा कि ये जो ब्लॉक है वो रेस्ट पे आ जाना चाहिए। इक्विलिब्रियम की कंडीशन नहीं लगाएंगे। थोड़ी देर पहले आपको समझा रहा था कि Spring Force जहां पे मैक्सिमम होता है वहां पर इस ब्लॉक की स्पीड जीरो होगी। बस खत्म हो गया सवाल। इनिशियली भी ये रेस्ट पे था, फाइनली भी बेटा ये रेस्ट पर है। F की वैल्यू निकालनी है, can I use the work energy theorem? अगर मैं यहाँ पे वर्क एनर्जी थ्योरम यूज करता हूं तो जल्दी से बताइए कि यहाँ पे कौन कौन से फोर्सेस हैं जिनका वर्क हुआ है। देखिए ध्यान से, एक तो Spring Force का वर्क हुआ है, और किसी का वर्क हुआ है क्या? यस, एक्सटर्नल एजेंट भी वर्क कर रहा है जनाब। और कोई वर्क कर रहा है क्या? अरे भाई भूल मत जाना, फ्रिक्शन भी है, फ्रिक्शन का वर्क भी है। Work done by spring force plus work done by F plus work done by friction. Normal और mg का वर्क होगा नहीं, तो इसको लिख सकता हूं the change in kinetic energy, जो कि जीरो है, क्योंकि इनिशियल भी जीरो है और इस मोमेंट पे भी जीरो है। समझ में आया? जल्दी से बताइए what will be the work done by the friction force. एक minute, yes, work done by friction, spring, सभी फोर्सेस के वर्क को लिखते हैं फटाफट, क्विक लिखिए। हाफ के इनिशियली स्प्रिंग नेचुरल लेंथ में थी, फाइनली इलोंगेशन एक्स का, कांस्टेंट फोर्स का वर्क क्या लिखेंगे? एफ इंटू एक्स। फ्रिक्शन का वर्क बताइए, बी केयरफुल, यहां पे जो ब्लॉक पे फ्रिक्शन लग रहा होगा वो कितना लगेगा? Mu into M two G. तो देखिए यहां पे जब आप फ्रिक्शन का वर्क लिखेंगे तो क्या लिखेंगे बेटा? Mu two M two G, this is the friction force multiplied by x is equal to what? Zero. यहां से अगर आप ऑब्जर्व करें तो ये x वाला टर्म जो है वो कॉमन आकर के कैंसिल आउट हो जाएगा। आपको बेटा f की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी, तो यहां से f की वैल्यू कितनी आती है? Mu two M two G plus K X by two. Check करिए कैलकुलेशन फटाफट, क्या मैंने सही लिखा है? ओके, के एक्स तो आपको पता ही है। अरे जिस मोमेंट पर ये इलोंगेशन x है और ये रेस्ट पे आ गया, उस मोमेंट पे तो Spring Force कितना होना चाहिए? Mu one M one G. उसकी वैल्यू को पुट करिए जनाब, तो देखिए यहां पर ये एक्सप्रेशन आपके सामने क्या आ गया, mu two M two G plus mu one M one G divided by two. This will be the answer of your question.
समझ में आया? आज के इस video का मेन ऑब्जेक्टिव पता है क्या है? कि जब भी आपके सामने इस प्रोफाइल के क्वेश्चंस आते हैं, जहां पर आपसे ये पूछा जाए कि मिनिमम कितना फोर्स लगाएं या मिनिमम मास कितना हैंग करें, तो उन प्रॉब्लम्स को डील करने के लिए आप एनएलएम के इक्विलिब्रियम वाले फंडे मत लगाइए, क्योंकि वो मोमेंट जहां पे Spring Force मैक्सिमम होगा वहां पर एक्चुअली में ब्लॉक इक्विलिब्रियम में नहीं होगा। उस मोमेंट पर उस ब्लॉक का स्पीड जीरो होगा। So always use the work energy theorem concept. मैं उम्मीद कर रहा हूं कि इस video के थ्रू मैंने आपकी कहीं ना कहीं इस प्रोफाइल के क्वेश्चंस को हेल्प मतलब सॉल्व करने में आपकी हेल्प करी होगी, पक्का। तो इसी तरीके से रेगुलर एफर्ट्स करते रहिए और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए कि ऐसे फिजिक्स में कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, ऐसे कौन से प्रोफाइल के क्वेश्चंस हैं, चाहे वो क्वेश्चन किसी का भी हो, चाहे वो क्वेश्चन एस सी वर्मा का हो, चाहे वो आई इरोडो का हो, किसी भी स्टडी मटेरियल का हो, जिस पर्टिकुलर प्रोफाइल के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में आपको डिफिकल्टी फेस होती है, मैं आपको उनके ऐसे यूनिक मेथड्स बताऊंगा सॉल्व करने के कि आपको फिजिक्स से सच में मोहब्बत हो जाएगी। तो चलिए जल्दी ही मुलाकात होगी आपके साथ अगले video में। letscrackit.